नमस्ते दोस्तों, मैं प्राची मिश्रा आज आपके सामने लेके आई हूँ एक नई कहानी। कहानी का शीर्षक है अपराधी। आज मंदिरा के सब्र का बाढ़ टूट चुका था। गोद में बच्ची को उठाया और एक हाथ में बैग लेकर तेजी से बाहर की ओर निकली। पीछे से सासू माँ की आवाज़ आई, जा तो रही हो, पर एक बात हमेशा याद रखना, ये दरवाजे अब तुम्हारे लिए कभी नहीं खुलेंगे। मंदिरा मूक सी कुछ पल के लिए वहीं दरवाजे पर रुक गई और दूसरा कदम आगे बढ़ाया ही था कि पीछे से उसके पति नवीन की आवाज़ आई, जाने दो माँ, वैसे भी मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। दो ही दिन में अकल ठिकाने आ जाएगी और जब ये दरवाजे इसके लिए नहीं खुलेंगे ना, तब इसे अपनी गलती का एहसास होगा। मंदिरा आज बहुत मजबूत बन चुकी थी। उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा और तेजी से बाहर की ओर निकल गई। तीन ही साल तो हुए थे मंदिरा और नवीन की शादी को। मंदिरा के पिता ने अपनी हैसियत से अधिक ही दहेज दिया था मंदिरा को, परंतु उसके ससुराल वालों को इससे तसल्ली ना मिली। कुछ ही दिनों में उनकी असलियत सामने आ गई। वो हर तरह से मंदिरा को प्रताड़ित करने लगे। कुछ दिनों बाद बात मार पीट और मानसिक प्रताड़ना तक भी पहुंच गई, परंतु मंदिरा न जाने कौन से बंधन में बंधी हुई थी। वो कभी अपने माता पिता को अपनी हालत के बारे में कुछ नहीं बताती थी। डेढ़ वर्ष के बाद मंदिरा के गोद में रिया आ गई। सुंदर सी बेटी देखकर मंदिरा ने सोचा अब सब ठीक हो जाएगा, पर ऐसा कहाँ होने वाला था। हालात तो अब बद से बदतर हो गए, क्योंकि अब उसे दहेज के साथ साथ बेटी के नाम पर भी ताने दिए जाने लगे। मंदिरा फिर भी सब कुछ सहती रही। उसका दिल न जाने क्यों समंदर सा बड़ा हो गया था। वो सोचती थी कि जो हो रहा है वो उसकी नियति है, उसका भाग्य है। अपने पिता को, अपनी माँ को, परिवार को कभी इस समस्या के बारे में जानकारी नहीं दी, परंतु आज आज तो हद ही हो गई। नवीन ने रिया को बिस्तर से नीचे पटक दिया था। रिया के सर से खून बह रहा था। छोटी सी बच्ची रो रो कर उसका बुरा हाल हो रहा था। आज मंदिरा के सब्र का बांध टूट गया। वो क्रोध से जल उठी। तुरंत पुलिस को फ़ोन किया, अपनी बच्ची की हालत के बारे में बताया और अपने ऊपर होने वाली प्रताड़ना की जानकारी भी दी। आज मंदिरा एक आम औरत से काली बन चुकी थी। वह सोच रही थी कि आखिर ये सब जो हो रहा है, इसकी वजह कौन है। वह बार बार अपने आप को ही अपराधी समझ रही थी, क्योंकि कहा जाता है कि अपराध करने वाला और अपराध सहने वाला दोनों समान रूप से ही अपराधी होते हैं। मंदिरा को भी आज यही एहसास हो रहा था। रोती हुई बच्ची को गोद में लेकर वो बार बार अपने आप को कोस रही थी।
मंदिरा ससुराल से निकलकर अपने पिता के घर पहुँची। पिता ने अपनी बच्ची की ऐसी हालत देखी तो दुख से उसके पिता का दिल फट पड़ा और अपनी बेटी का हाथ पकड़ के उसके पिता ने कहा, बेटा, इतनी परेशानी थी तो बताना था ना, क्यों नहीं बताया? हम सोचते रहे कि तुम बहुत सुखी हो। मंदिरा ने कहा, पापा, आप वैसे ही इतने परेशान हैं, मैं आपको क्या बताती, लेकिन आज मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा है। मेरी बच्ची के साथ और मेरे साथ जो भी कुछ हो रहा है या जो भी कुछ हुआ है, उसकी अपराधी मैं हूँ। आज जो कुछ भी हुआ है वो गलती नवीन की नहीं, वो गलती मेरी है, जिसे मैंने बार बार होने दिया। पापा, आज मुझे एहसास हो चुका है कि मैंने अपने जीवन में कितनी बड़ी गलती कर दी। मंदिरा के पिता कुछ वक्त स्तब्ध से रहे। फिर उन्होंने सोचा कि कुछ दिन बाद मंदिरा और नवीन का झगड़ा सुलझ जाएगा, क्योंकि हर पिता को यही लगता है कि मेरी बेटी की शादी दहेज के उस दह, दहेज और घरेलू झगड़ों के कारण डिवोर्स के उस कंडीशन तक ना जाए। कुछ दिन मंदिरा अपने पिता के पास रही। धीरे धीरे सब संभलने लगा। मंदिरा के पिता ने प्रयास किया कि नवीन को और मंदिरा का झगड़ा सुलझ जाए, परंतु मंदिरा अब बहुत मजबूत हो चुकी थी। उसने निश्चय कर लिया था अब वो लौटकर उस घर में कभी नहीं जाएगी। मंदिरा अपने पिता के घर में ही रहने लगी और आईपीएस ऑफिसर बनने की तैयारी करने लगी। रिया भी धीरे धीरे बड़ी होने लगी और स्कूल जाने लगी। एक दिन मंदिरा के पिता ने मंदिरा से पूछा, तुम निश्चय कर लो कि तुम्हें करना क्या है, कब तक ऐसे यहाँ पड़ी रहोगी? लोग क्या कहते हैं, इस बारे में कभी सोचा नहीं तुमने? मंदिरा ने दो पल अपने पिता को शांत भाव से देखा और फिर कहा, पापा, मुझे बस आपसे एक वर्ष का समय और चाहिए, और कुछ नहीं मांग रही हूँ। अपनी बेटी की सुरक्षा के लिए यहाँ रहना आवश्यक है। इसके बाद मैं वैसे ही यहाँ से चली जाऊँगी। बेटा, मैं तुम्हें यहाँ से जाने के लिए नहीं कह रहा हूँ। मुझे तुम्हारे भविष्य की चिंता है। रिया भी तो है तुम्हारी गोद में, कैसे चलेगा? तुम नवीन के घर लौट जाओ। पापा, मैंने तलाक की अर्जी लगा दी है। मैं नवीन के पास वापस नहीं जा रही हूँ। मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरी बच्ची वो सब फिर से देखे जिसके कारण मैं यहाँ लौट कर आई थी। अपने पिता के, अपने पिता के पास इस तरह पड़े रहना मुझे भी अच्छा नहीं लगता है। मंदिरा के पिता कुछ पल के लिए तो यूँ ही खामोश रहे और मंदिरा की ओर ताकते रहे। मंदिरा फिर से कुर्सी पर बैठकर अपनी तैयारियों में जुट गई।
कुछ दिन बाद मंदिरा का आईपीएस का एग्ज़ाम हो गया और वो आईपीएस ऑफिसर बन भी गई। अब मंदिरा एक अलग घर में शिफ्ट हो चुकी थी। मंदिरा और नवीन का तलाक भी हो चुका था। मंदिरा के पिता बहुत खुश थे, पर कहीं ना कहीं एक कांटा तो चुभ ही रहा था कि मंदिरा कितनी भी व्यस्त हो, पर इस छोटी सी उम्र में अभी भी वो अकेली है और एक बच्ची का बोझ अकेले ही ढो रही है। हालाँकि ये बोझ मंदिरा के लिए एक खुशी ही थी, परंतु एक पिता की चिंता तो पिता ही समझ सकता है। धीरे धीरे वक्त बीतता गया और मंदिरा के जीवन में कोई दूसरा आ गया जो मंदिरा को समझता था। वो भी उसी के विभाग में ही एक आईपीएस ऑफिसर था। संजीव मंदिरा को बेहतर समझता था और उसे रिया के साथ अपनाने के लिए तैयार भी था, परंतु मंदिरा इसके लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि जैसा पहले हुआ है कहीं वही सब फिर से न शुरू हो जाए। वह अपनी बेटी को लेके बहुत सिक्योर थी। कुछ दिनों बाद जब मंदिरा के पिता को इसकी जानकारी हुई तो मंदिरा के पिता ने मंदिरा को मनाने का प्रयास किया। बेटा, जीवन अकेले नहीं झेला जा सकता, इसको जीने के लिए दो साथियों की, दो पहियों की ज़रूरत होती है बेटा। यदि संजीव तुम्हें समझता है तो मुझे लगता है कि तुम्हें उसके साथ अपना घर बसा लेना चाहिए। पर मंदिरा नहीं मानी। नहीं पापा, बहुत डरती हूँ अपनी बच्ची को लेकर, अब दोबारा कोई ऐसी गलती नहीं करना चाहती जिससे मेरी रिया को फिर से वही सब भोगना पड़े। बेटा, सब लोग एक जैसे नहीं होते। यदि तुम्हें लगता है कि संजीव वो वो व्यक्ति नहीं है जो तुम्हारे जीवन में दोबारा आ सके, तो कुछ दिन उसे परख लो, समय दो और अपने जीवन की एक नई शुरुआत करो। मंदिरा अब भी इसी उधेड़ बुन में लगी हुई थी। वह हर दिन संजीव को परख रही थी, अपने लिए नहीं, रिया के लिए, क्योंकि वो सोचती थी कि जो मेरी बच्ची को प्यार, सम्मान, वो सब कुछ दे सकता है, वो मुझे भी प्यार तो दे ही देगा। बस इसी तरह दिन बीतते गए और मंदिरा भी धीरे धीरे संजीव की ओर आकर्षित होने लगी और अब उन दोनों ने विवाह का निर्णय ले लिया। एक दिन संजीव और मंदिरा अपनी शादी की शॉपिंग करने के लिए बाजार गए तो देखा मंदिरा का पहला पति और उसकी माँ भी उसी दुकान में शॉपिंग कर रहे थे। मंदिरा को देखते ही उसकी सास ने दूसरी तरफ मुंह फेर लिया और उसका पति उसके पास आया और बोला, मुझे तो पहले से ही पता था कि तुम एक कैरेक्टरलेस औरत हो। मंदिरा दो पल के लिए मूक हो गई। वही सारी चित्र उसके आंखों के सामने से एक एक करके गुजरने लगे, जो प्रताड़ना उसने नवीन के घर में झेली थी। नवीन उससे उल्टा सीधा बोलने लगा। बस फिर क्या था, संजीव का पारा चढ़ गया। संजीव ने खींचकर एक थप्पड़ नवीन के मुंह पर जड़ दिया। मंदिरा कुछ बोलने की हालत में थी ही नहीं, वो बस एक टक दोनों को देखे जा रही थी। मंदिरा, मंदिरा, क्या हुआ? कुछ नहीं संजीव, चलो यहाँ से चलते हैं। संजीव मंदिरा को लेकर वापस घर आ गया और उससे पूछा, आखिर किस बात का डर है? तुम एक आईपीएस ऑफिसर हो, ऐसी बातों को सहना तुम्हें शोभा नहीं देता मंदिरा। क्या करूं संजीव, आज भी जब वो सारी बातें मेरी आंखों के सामने से गुजरती हैं, मैं कमज़ोर पड़ जाती हूँ। संजीव ने मंदिरा को समझाया, नहीं मंदिरा, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम पहले से शादीशुदा हो। मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम्हारी हर फीलिंग्स को मैं सम्मान देता हूँ और रिया को भी मैं बहुत प्यार दूंगा। मंदिरा आज आश्वस्त थी। वो समझ चुकी थी कि संजीव ही है जो उसे और रिया को संभाल लेगा। कुछ दिन बाद मंदिरा और संजीव ने शादी कर ली, एक शांत तरीके से कोर्ट मैरिज। अब मंदिरा, संजीव और रिया एक ही घर में रहते हैं। तीनों बहुत खुश हैं। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जीवन में उतार चढ़ाव तो चलते रहते हैं। वक्त से पहले आप ये समझ लें कि आपके साथ कहाँ गलत और कहाँ सही हो रहा है, क्योंकि जीवन बहुत अनमोल है। इसे ढोना नहीं है, इसे जीना है। हर औरत को अपनी ज़िंदगी दोबारा से शुरू करने का पूरा हक है। मंदिरा ने जो किया बिल्कुल सही किया, परंतु दोबारा भी गलती हो सकती है, इसलिए जांच परख कर दोबारा अपनी ज़िंदगी शुरू करें। माता पिता का भी ये फ़र्ज़ है कि वो अपनी बच्चियों को सही शिक्षा दें, उन्हें ये बताएं कि उसका अधिकार क्या है। बेटियां माँ बाप के कर्तव्यों से कभी भी मुक्त नहीं होती, उसी तरह माँ बाप भी बेटियों के कर्तव्यों से कभी मुक्त नहीं होते हैं। अपनी बेटियों को हमेशा ये बताएं कि बेटा, जिस तरह ससुराल तुम्हारा घर है, उसी तरह मायका भी तुम्हारा घर है। बेटियां आश्वस्त होंगी और अपनी हर बात माता पिता से शेयर कर पाएंगी। ऐसे अत्याचारों को सहना उतना ही गलत है जितना अत्याचार करना। धन्यवाद।